BCCI के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से हाल ही में बाहर हुए Shreyas Iyer ने अब एक धमाकेदार पारी खेलकर अपने विरोधियों को एक जवाब दे दिया है, करारा जवाब दे दिया है और एक बार फिर से उन्होंने बता दिया है कि Shreyas Iyer अभी हैं, मैदान में हैं और उनका बल्ला अभी भी वैसे ही बोलता है जैसे पहले बोलता था। हालांकि BCCI ने अपनी सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट की लिस्ट से Shreyas Iyer को बाहर क्यों किया था, इसका कोई जवाब तो नहीं मिल पाया है, लेकिन हाँ, खबरें यही मिल रही थी कि अनुशासनहीनता के चलते Shreyas Iyer को इस लिस्ट से बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा था। लेकिन अब Ranji Trophy चल रही है और Mumbai बनाम Vidarbha के मैच में Shreyas Iyer ने धमाकेदार बल्लेबाजी की और अपने बल्ले से एक बार फिर से अपने चिरपरिचित अंदाज में विरोधियों को करारा जवाब दिया है। दरअसल Shreyas Iyer ने पहले तो जो पहली पारी थी उसमें तो वो सिर्फ 7 रन ही बना पाए और जल्द आउट हो गए, लेकिन उसके बाद दूसरी पारी में फर्स्ट क्लास मैच में उन्होंने अच्छे खासे रन बटोरे और 95 रन बनाए। हालांकि किस्मत उनकी खराब रही कि 5 रन दूर ही थे शतक से और 95 रन बना के वो आउट हो गए, लेकिन ये 95 रन उन्होंने सिर्फ और सिर्फ 111 गेंदों की मदद से बनाए हैं, जिसमें 10 चौके और 3 छक्के शामिल हैं। जी हाँ, बेहतरीन पारी Shreyas Iyer की देखने को मिली इस बार। इसके अलावा अगर इस मैच में युवा खिलाड़ी मुशीर खान की बात करें तो मुशीर खान भी अच्छा खेलते नजर आए और उनका बल्ला भी अच्छा बोलता हुआ नजर आया, उनके बल्ले से भी शतक निकला है। इसके अलावा बात करें अगर कैप्टन अजिंक्य रहाणे की, तो अजिंक्य रहाणे ने 70 के ऊपर रन बटोरे हैं, जो कि एक अच्छा स्कोर है। इसके अलावा अगर Shreyas Iyer की टीम KKR की बात करें तो KKR के खेमे में खुशी की लहर दौड़ पड़ी है और KKR ने ट्वीट कर कर अपने इस खिलाड़ी की हौसला अफजाई की है। KKR की टीम ने ट्वीट करके कहा है, बड़े मैच का खिलाड़ी हमारा श्रेयस, यानी कि big game player are Shreyas. तो ये KKR की टीम से आज ट्वीट हुआ है, उनकी तरफ से आज ट्वीट हुआ है। इसके अलावा Shreyas Iyer की इस धमाकेदार पारी की जो विटनेस है, पारी के जो विटनेस है वो सचिन तेंदुलकर भी बने और सचिन तेंदुलकर वहीं पर मौजूद थे जब Shreyas Iyer ये इस धमाकेदार पारी को खेल रहे थे। और Shreyas Iyer के 95 रन जब हुए और Shreyas Iyer जब आउट हुए तो सचिन तेंदुलकर ने खड़े होकर तालियां भी बजाई और अपने इस खिलाड़ी की हौसला अफजाई भी की। तो हम आपको बता दें कि Shreyas Iyer के फैंस के लिए अच्छी खबर है, बेशक उनको BCCI सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट की लिस्ट से बाहर कर दिया गया है, लेकिन उनका बल्ला जो है अभी तेज धार में है और बोल रहा है। तो Shreyas Iyer को हमारी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। और Shreyas Iyer BCCI central contracts की लिस्ट से अभी तो बाहर है, लेकिन उनका बल्ला हम चाहते हैं कि इसी तरह से बोलता रहे और आगे भी इस तरह की पारियां Shreyas Iyer के बल्ले से देखने को मिले।